हाई एवरिवान गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो ये सनिवार के दिन का वीडियो है सुबह का टाइम है टाइम तो एकदम एक्टूरेट मुझे याद नहीं है बट खाना पीना सब हो चुका है चाय वग खाई नहीं दे रहा था और लगा था कि बिल्कुल धूप नहीं होगी लेकिन अभी ना बहुत अच्छी धूप निकल गई है तो बस मेरे दिमाग में आया ना कि आज ये सारे बेट सीट वगएरा कंबल वगएरा सब मैं धूप में डाल देती हूं और धूप में मैंने सब अच्छी एनरजी आ गए कि नहीं चलो आज बहुत दिन बाद इतनी जल्दी धूप तो धी मतलब उसी में बीच में किसी दिन एकदम नहीं हो रहा है किसी दिन हो रहा है ऐसे ऐसे चल रहा है और धूप निकलने का टाइम वही 11 बजे 12 बजे ऐसे होता है लेकिन आज जल्दी धूप निकल गई तो जैसे लगा ना कि बहुत दिन के बाद आज अच्छी धूप निकली है तो बहुत अच्छा लग रहा था और कैप वगरा सब मैंने निकाल दिया ये भी ना पहने पहने स्वेटर वगरा जैसे एकदम सरीर बंधा बंधा सा लग रहा है जैसे सब कुछ निकाल दिया था लेकिन आधे गंटे बाद ना इतनी ठंड लगने लगी थी लेकिन सफाई में लग गई थी तो फिर हुआ कि चलो अब लग गई हूं काम करने में तो काम करी लेती हूं तो बस यहां पर जो बेट सीट बिचाया था इसके नीचे ना उसको साफ कर करने के लिए निकाल दिया है और जो गरम वाला बेट सीट था ना उसको धूप में सिर्फ डाला है क्योंकि अभी मैंने उसको साफ किया था तो जल्दी जल्दी मैं गरम वाले बेट सीट नहीं साफ करती हूं तो जितना साफ करना जरूरी नहीं है मनलब जल्दी जल्दी द जो भी थोड़ी बहुत होगी न वो सब खतम हो जाती है नमी जो भी रहती है तो धूप तिखाना जरूरी होता है क्योंकि इस समयना हर जगह नमी रहती है तो इस टाइम पे घर में भी रूम के अंदर तो धूप वगरा बहुत कमाती है तो हम ये बेट सीट कंबल सब कुछ ब तो थी नहीं क्योंकि धकाई खुलता ही नहीं है बिल्कुल नहीं खुलता है जो है क्योंकि खोल भी दूना तो इस समय हवा ही आएगी धूप वगरा बिल्कुल आना नहीं है तो इसी वज़से मैं खोलती ही नहीं हूँ तो बहुत ज़्यादा गंदगी थी नहीं और बाहर से भी मतलब पीछे ना बहुत जादा एकदम जंगल जार जैसा हो गया है तो धूल गंदगी समय नहीं है गर्मी में थोड़ा बहुत रहता है लेकिन इस टाइम पीछे से नहीं आगे से धूल जो आनी रहती आती है पीछे नहीं होता है पीछे पेंड पौधे ना बहुत जाडू लगाया मैंने और जाडू लगाने के बाद तुरंत यहां पे डस्टिंग कर ले रहे हूं कि इस रूम वाला का काम जो है खतम हो जाए क्योंकि अभी यह है ना कि मतलब जितनी जल्दी हम काम खतम कर लें उतना सही रहता है और जैसे सिस्टम पूरा बना के कि नहीं पूरे रूम में पहले जाडू लगाया फिर डस्टिंग किया फिर पोचा मतलब अगर वो करेंगे ना तो उसमें टाइम लग जाएगा तो जो जैसे जहां दिखा वहां फटा फट पोचते जाओ जाओ जाडू लगाते जाओ रूम को समेटते जाओ तो सही रहता है उसके बाद आ गई हूं किचन में और यहां पर यह आटे वाला जो ड्रम था ना इसको मैंने निकाला है धुलने के लिए तो यहां पर भी जाडू लगा दे रही हूं और आटा इस बार ना मैं वही एक दो दिन के लिए जैसे चली गई थी ना तो थोड़ा सा पीछे की तरफ जो रूम देखे कितना फैला हुआ है मतलब पूरा जो है ना इसको जतनी जगह दी जाये ना उतनी जगह को यह खबर कर लेता है इसकी बुख-कॉपी मतलब इस रूम में तीन टेबल है तीनों टेबल पे रहता है जो है चेयर पे भी कुछ रख देगा बेड भी मतलब भर अब भी जस्ट वो कहीं गया हुआ है तो मैं जल्दी जल्दी मैंने सोचा कि थोड़ा बहुत समेट लेती हूं ने तो फिर वो दिन भर ऐसे ही रह जाएगा और बोलता है मैं कर दूंगा रहने दीजे मुझे पढ़ना है तो यह करना है मलब करने भी नहीं देता है तो बस हट थोड़ी दिर के लिए तो मैंने जल्दी से इस रूम को भी साफ कर लिया यह बेट सीट में बिचा रहे थी लेकिन फिर द्यान में आया कि नहीं इसको भी लगे हाथ साफ ही कर देती हूं लेकिन मौसम बहुत खराब हो गया था तब तक मैं यह रूम में आई थी इस वाले म तो यहाँ पर दूसरा बेट सीट बिचा दिया और यह ना जो मैं बिचा रहे हूं यह कॉटन नहीं है तो इसके उपर कंबल बिचाना है तो इस वज़े से मैंने सुचा ना कि यह अंदर रखा हुआ था लेकिन आज मैं बिचा दी कि उपर कंबल ही बिचाना है तो नीचे थोड़ा बहुत ये पॉलिस्टर वाला भी चल जाएगा नहीं तो फिर गर्मी वगरा में न ये बिचाने लायक बिल्कुल भी नहीं रहता है गर्मी में ये ठंड में भी पॉलिस्टर ऐसा है ना कि किसी भी मौसम में हम बिचा नहीं सकते इसको मैंने ले लिया था खरीदते पता ही नहीं चला लगा कि कॉटन है और बाद में जब मैंने साफ किया ना तो इसका कपड़ा बहुत ही खराब निकल गया तो अभी सब कुछ बिचा दिया और टेबल पर बस ऐसे ही कपड़ा मार दे रही हूं बाकी मैंने कुछ समेटा नहीं है क्योंकि वो ना अभी उधर कर दी उधर कर दी तो इस वज़े से मैंने बहुत जादा छेड़ चाड़ नहीं की है और पूरे घर में जारू लगा दिया उसके बाद आ गए हूं किचन में तो यहां पे जो अभी सफाई कर रही हूं तो किचन मैंने छोड़ा हुआ था क्योंकि इसमें ना दूद म सारी सफाई कर दी है तो बस यह लास्ट में रगया और यह सब करने के बाद जो है फिर पोच्छा लगाऊंगी पोच्छा मेरा एकदम लास्ट में लगता है अभी जैसे नहाने जाती हूं ना मतलब गर्मियों में तो लगा देती हूं लेकिन अभी क्या हूँ रहा है ना कि नहाने जाती हूं तब लगाती हूं कि मतलब फैन वगरा चालू करके एकदम जाती हूं फुल पे और नहा दोके आने तक जो है सूख जाता है नहीं तो ऐसे तो फैन में चलने लाइक भी नहीं है बिल्कुल और पोच्छा ऐसे सूखे गाई नहीं अभी तो इतनी ज्यादा नमी हो गई है कि मतलब फैन चालू करने पे भी जल्दी नहीं सुखता है टाइम लगता है सुखने में तो इस टाइम पे यहीं है कि जिस टाइम पे घर पे कोई ना रहे ना उस समय पोच्छा हम लगाएं तो बढ़िया रहे कभी गभी ऐसा हो जाता है ना पहले अभी तो ऐसा नहीं हो रहा है मैं रात को ही जैसे पोछा लगा देती थी लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए लेकिन पहले मैं क्या करती थी ना कि ठंड के टाइम में जो है सुबह पोछा सुखता नहीं था ना तो मैं रात में जैसे जिस रूम में नहीं रहना होता है या किचन में तो मैं पोच्छा लगा देती थी कि सूख जाएगा अच्छे से जो है सुबह के टाइम हम ज्यादा चलते फिरते हैं तो सूखता नहीं है लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए रात में जाड़ू और पोच्छा नहीं लगाना चाहिए जब मुझे पता चलाना तब से मैंने छोड़ दिया पहले ऐसा मैं कर देती थी सिर्फ इसी चकर में ठंड में जो है या बारी स्वाले मौसम में तो अभी पूरा पोच्छा लगाने के बाद यहाँ पे बेसिन को भी साफ कर दिया है और वही हैंडवास से ही साफ किया है उसके बाद लास्ट में यहाँ पे सीड़ियों पे भी लगा ले रही हूं तो बहुत जादा ना यह पोच्छा मैंने धो के हैंक कर दिया था उसके बाद थोड़ा सा पानी इसका निकल गया तभी लिया के लगा रही हूं कि तुरंत कुछी देर में सूख जाएगा तो अभी नहा दोके आ गई हूं और यह बेट सीड मतलब बहुत तेज गलन इतनी जादा बड़ी हुई है बहुत तेज मतलब सुबह मौसम ऐसा हुआ था ना कि लगा था कि आज बहुत अच्छा मौसम हो जाएगा मतलब अच्छी खासी धूप निकलेगी लेकिन उसके बाद इतना खराब मौसम हुआ और अभी हलकी फुलकी है लेकिन गलन बहुत तेज हो गई है तो बस कपड़े वगरा डाले मैंने और फिर यहां पर अभी यह चाय का टाइम है थोड़ा सा पहले ही चाय बना रही हूं क्योंकि आज जो है पापा को जाना था कहीं कहीं निमंतर्ण था खाने का साधी वगरा में जाना था तो थोड समय समय से उनको भूख लग जाती उनका टाइम जितने टाइम उनको खाना खाना होता है जितने टाइम उनको चाय चाहिए एकदम एक्क्यूरेट उसी टाइम पर उनको चाहिए वो कहीं भी रहे तो इस वज़़े से होता है ना कि घर से वो टाइमली खापी के निकले क्यों की अधी ब्याम में स्मय से नहीं मिल पाता है है तो ıkने ना बताしました वह चुरा मतर बहुत मन से नहीं घाता है तो उसके लिए मैंने चावल फ्राय किया और अभी यहाँ पे साग लेकर बैठ गए हूं तोड़ने के हमें चांग sowasMI लगता है मुझे मतलब इतना ज्यादा इसमें टाइम लगता है तोड़ना खराब नहीं लगता है लेकिन टाइम इतना ज्यादा लगता है जैसे लगता है मैं जितना इसको तोड़ती जाती हूं उतना ये बढ़ता जाता है खतम होने का नामी ने लेता और बहुत ज्यादा था भी तो ये ना मंजुवांटी खेत से लेके आई है, ऐसे मार्केट से आता है तो थोड़ा सा कमी रहता है लेकिन वो जो है खेत से लेके आई है तो खुब धेर सारा बथुआ, सरसो का साग और चने का तीनों था, तो आधा मैं अभी कट कर रहे हूं और आधा जो है दूसरे दिन बना खाना नहीं, आज खाना जो है बिल्कुल भी एकदम वो है, मतलब मैं और तनमे, दो ही लोग हैं खाने वाले, बाकी पापा भी गए हैं और इनको भी अभी जाना है दूसरे साधी में, तो वही होता है ना, सीजन जब साधीयों का आता है ना, तो रात वाला खाना मेरा कभी कभी ऐसा हो जाता है ना कि हपते दिन तक मतलब मैं तन में रहते हैं या फिर अकेली मैं ही रहती हूं तन में को भी जाना होता है ऐसा भी कभी कभी हो जाता है तो हम लोग का जैसे गाउं में ये होता है ना जैसे सहरों में तो देखे बहुत कम अटेंड लोग करते हैं किसी किसी कहां जाना होता है लेकिन गाउं में है ना कि अगर किसी कहां भी आसपडो साधी ब्या है तो जाना ही जाना है प्लस जैसे गाउं के आसपास जो गाउं है ना वहां से भी निमंतरन आते हैं और रिलेटि छोड़ के हर रोजी कहीं ने कहीं जाना रहता है तो खाली थी बस मुझे और तन मैं कोई खाना बनाना था और खाना भी अभी बनाओंगी आप देखेंगे तो कहेंगे कि यह क्या खाना बना हुआ है तो उसमें बहुत जादा टाइम लगने वाला नहीं है तो मैंने सोचा कि यह सारे एक्स्ट्रा काम निप्टा देती हूं खाली हूं तो और खाली जब भी रहती हूं ना तो यह नहीं है कि बैठके टीबी देखूं या मोबाइल देखूं मतलब थोड़ा बहुत देख लेती हूं लेकिन मैं सोचती हूं ना कि थोड़े एक्स्ट्रा काम निप्टा तनमे का ड्रेस कही दिन से रखा हुआ था तो धूप निकला था कल या परसों तो मैंने साप किया और अभी सुग गया तो जो है इसको प्रेस करके आज पूरा रख दे रहे हूं तो टाइम मिल गया तो हो गया नहीं तो ये आज भी नहीं हो पाता उसके बाद आगे ही नहीं खाना बनाने तो आज खाना बन रहा है हम लोग का मैगी और चावल तो जब मैं और तनमे होते हैं तो हम लोग इसी टाइप का कुछ भी खाते हैं मतलब आज तो बहुत दिन के बाद और मैगी नहीं पापा खाते हैं नहीं ये खाते हैं सिर्फ मैं और तनमे ही खाते हैं तो इधर मैगी बना रही हूं और मैगी में खुब धेर सारा पानी डाल के बिल्कुल जूसी वाला बनाती हूं जो चावल के साथ थोड़ा सा अच्छा लगता है तो हम लोग खा लेते हैं कभी कभार ऐसा नहीं है कि अब कल भी साधी में जाना है तो कल भी यही बनेगा लेकिन अब पानी डाल दिया है और हो जाएगा तो उसके बाद मेरा और तनमे का खाना होगा तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रहे हूं आज का ब्लॉग पसंद आया है तो वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग